आज की वर्कशीट है आपकी Class 6 की english की worksheet नंबर 28, डेट है आपकी 18 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट का टॉपिक है आपका प्रोनाउंस। स्टार्टिंग में दिया गया है डू यू नो, क्या आप जानते हैं repeating noun can make a sentence sound odd, कि जब भी हम नाउन को बार बार यूज़ करते हैं तो उससे हमारे जो सेंटेंसेज होते हैं वो ऑड हो जाते हैं। Thus we, uh, we use pronouns to avoid that. For example, इसीलिए हम नाउन्स को अवॉइड करने के लिए प्रोनाउंस का यूज़ करते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल दिया गया है आपका जिग्नेश का कि जिग्नेश प्लेस क्रिकेट, कि जिग्नेश क्रिकेट खेलता है। उसके बाद Jignesh is the captain of the school team, Jignesh bats well, Jignesh is also the wicket keeper of the team, Jignesh is good in studies too, Jignesh loves to read books. तो यहाँ पर बार बार जिग्नेश का जो नेम है, जो नाउन है, उसे बार बार रिपीट किया गया है। इससे हमारा जो सेंटेंस है वो थोड़ा ऑड लग रहा है। अगर हम इसकी जगह ही यूज़ करें जिग्नेश, क्योंकि जिग्नेश बॉय है तो उसके लिए हम ही यूज़ करें, जैसा कि आपके सेकंड एग्जाम्पल में दिया है, तो हमारा सेंटेंस फर्स्ट सेंटेंस से ज़्यादा बेटर लगेगा। Jignesh plays cricket, he is the captain of the school team. यहाँ पर हमने क्या यूज़ कर लिया, ही। He bats well, he is also the wicket keeper of the team, he is good in studies too, he love to read books. तो इस तरह से बहुत बार नाउन्स की जगह हम दूसरे वर्ड्स यूज़ करते हैं जिसे कि प्रोनाउन कहा जाता है। ठीक है, प्रोनाउन आपके बहुत सारे तरीके के होते हैं, जैसे कि ही आपका प्रोनाउन है, शी है, इट है, दे है। ठीक है, इसके अलावा आपका देम है, माई है, ये सारे जो होते हैं हमारे प्रोनाउन होते हैं जो अपने अलग-अलग प्लेसेस पे यूज़ किए जाते हैं। ही, शी जो होते हैं हमारे, ये, अ, बॉय के लिए ही और गर्ल के लिए she use किया जाता है, और जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं उसके लिए हम इट का यूज़ करते हैं। इसके अलावा दे, देम, ये सब जो होते हैं हमारे, ये प्लुरल होते हैं। दे मतलब वे, ठीक है। इसके अलावा वी, वी भी आपका एक प्रोनाउन होता है, तो इसे भी हम प्लुरल सेंटेंसेस के लिए यूज़ करते हैं। उसके बाद आपके कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, जैसा कि फर्स्ट, फर्स्ट आपका दिया गया है एक्सरसाइज कि choose pronoun from the box, uh, box to, uh, box to play, uh, replace the underline words. तो यहाँ पर कुछ बॉक्स में आपके प्रोनाउंस दिए गए हैं और यहाँ पर जो हमें सेंटेंसेस दिए गए हैं उसकी जगह अंडरलाइन जो वर्ड्स हैं हमारे उसकी जगह हमें वो प्रोनाउन लिखने हैं। तो सब स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है आपका my name is Renuka, you can call Renuka Renu. तो आपको रेणुका की जगह क्या लिखना है, मी। ठीक है, कि मेरा नाम रेणुका है लेकिन आप मुझे रेनू भी कह सकते हैं। तो हम रेणुका की जगह क्या यूज़ कर लेंगे, मी। तो मी लगाने से हमारा जो सेंटेंस है वो ज़्यादा बेटर लग रहा है। सेकंड है आपका the baby was crying because, the baby की जगह हम क्या यूज़ करेंगे, ही, he was hungry. Third है don't touch the knife, the knife is very sharp, कि हमें, अ, नाइफ को नहीं टच करना चाहिए क्योंकि द नाइफ की जगह हम यूज़ कर लेंगे इट।
फोर्थ है I invited Anu Ram and Geeta to the party but Anu Ram and Geeta did not come. तो अंडरलाइन वर्ड है हमारा अनु राम एंड गीता, तो इसकी जगह हम यूज़ करेंगे दे। फिर है आपका fifth, James plays basketball, James are also plays tennis, तो हम यहाँ पे जेम्स की जगह ही यूज़ करेंगे। सिक्स है the teacher told my class that we could play in the playground, तो माई क्लास की जगह हम यूज़ करेंगे अस, कि द टीचर टोल्ड अस, ठीक है, कि टीचर हमसे कहती हैं कि that we could play in the playground. और सेवन है आपका Sheetal is my best friend, I go to the school with, Sheetal की जगह हम यूज़ करेंगे हर, कि शीतल मेरी बेस्ट फ्रेंड है और मैं उसके साथ स्कूल जाती हूँ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपका फिल इन द ब्लैंक्स है with pronouns from the box, जिसमें फर्स्ट है हु इज़ डैट बॉय, तो बॉय के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ही, ही इज़ रोहित, हम अपना सेंटेंसेस ही से कंप्लीट करेंगे। सेकंड है हु इज़ डैट गर्ल, तो गर्ल के लिए हम शी यूज़ करते हैं कि शी इज़ मीना, कि वह मीना है। फिर थर्ड है हु आर डैश, तो देम और दे में हमें चूज़ करना है कि वह लोग कौन है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे दे, ठीक है, they are my uncle and aunt, कि वो मेरे अंकल और आंटी हैं। फोर्थ है आपका वेयर डू दे लिव, कि वो लोग कहाँ रहते हैं, तो हम यहाँ पर दे और देम में यूज़ चूज़ करेंगे, तो इसमें हम दे लिखेंगे, दे लिव इन दिल्ली, कि वो दिल्ली में रहते हैं। उसके बाद है आपका फिफ्थ कि the children are playing in the rain call, तो दे और देम में हम हमें चूज़ करना है, तो हम देम चूज़ करेंगे कि देम इनसाइड, कि उन्हें अंदर बुलाओ, ठीक है, कि द जो चिल्ड्रन है, जो बच्चे हैं वो बाहर खेल रहे हैं तो उनको अंदर बुलाओ। सिक्स है we must ask ask them, they और देम में आपको चूज़ करना है, तो आप देम चूज़ करेंगे कि them to come inside fast, कि वो लोग जल्दी uh, अंदर आ जाएं, otherwise they might fall sick, otherwise वो बीमार पड़ जाएंगे, ठीक है। ये थी आज की आपकी worksheet.